मेरे कोविड पॉजिटिव का डे फाइव मेरे ट्रीटिंग फिजिशियन डॉक्टर रिजवान उपल ने एक बड़ी ज़बरदस्त एक्सरसाइज मुझे बताई है, जो सब कोरोना पेशेंट्स को, चाहे आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रहा है चाहे नहीं हो रहा, आपने ये एक्सरसाइज करनी है। मैं अभी आपको करके दिखाने लगा हूं। इसका नाम है प्रोनिंग। The concept is कि आपके लंग्स के, फेफड़ों के निचले हिस्से में जाके coronavirus बैठता है और वहां वो ऐसा बलगम पैदा करता है जो कि ग्लूई होता है, गोंद की तरह होता है, जो स्टिक कर जाता है, और अगर वो बढ़ जाए उसकी मिकदार तो ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम करता है और बात डेथ तक चली जाती है। उसको, उसका हल क्या है, ये एक्सरसाइज गौर से देखें। ऐसे घुटनों के बल, पांव पीछे, बाजू यहां पे, सर नीचे रख के पूरा सांस मैक्सिमम अंदर खींचना है और खांसी के साथ, झटके के साथ सांस को बाहर निकालना है। ऐसे में हो सकता है कुछ बलगम भी आपका निकले जिसको आपने क्लीन करते रहना है, लेकिन शायद वो नीचे कोने में कहीं छुपा हुआ कोई उसके जर्रात होंगे, वो भी निकलने जरूरी है। सो ऐसे अच्छा, ये जो आप इस वक्त तस्वीरों में पोजीशन देख रहे हैं, ये भी प्रोनिंग की एक पोजीशन है जो कि हॉस्पिटल्स में कराई जाती है, लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ ये उसकी एक फॉर्म है। ये आप इसको चेस्ट की फिजियो कह सकते हैं, चेस्ट की Breathing Exercise कह सकते हैं, लेकिन पोजीशन इसमें भी आपने अपने चेस्ट के बल लेटना होता है। देखने में बहुत तकलीफदेह लग रही है, लेकिन ये बहुत जरूरी है। पूरा सांस अंदर और झटके से बाहर, ताकि फेफड़ों के निचले हिस्सों से भी आपका वायरस वहां पे अपना असर ना छोड़े। ये जरूर फॉरवर्ड कीजिए तमाम उन बहन भाइयों को जो, जो वायरस का शिकार है इस वक्त, कोरोना का ब्रीदिंग प्रॉब्लम नहीं भी है तब भी ये एक्सरसाइज बहुत इफेक्टिव, बहुत जरूरी है। Proning, P R O N I N G.